आचारय चानत की जो नीतिया है वो भले ही कटोर लेक्ती है लेकिं इन नीतियों में बहुत सचाई है और जल लोगों ने इन नीतियों को अपनाcito है वह अपने जीवन में जरूर सकसिस हुए दोस्तों हर लोग चाते हैं कि उनके जीवन में पैसो हेलो एवरीवन वेल्कम बैक तो माई चैनल रियल लाइफ विट्टुकू कैसे हैं आप लो आप आप बहुत अच्छे होंगे और सिहत मन्द होंगे और आप लगातार मेरी वीडियो के साथ भी बने हुए होंगे दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे कि आचार ये चान करेंगे या हमारे पास धन प्रयाप्त हो ताकि हमें जरूत पढ़ने पर किसी से मांगे ना और अपनी सारी एक्षा विलासा को इन पैसों से पूरा कर ले इसके लिए ये तीन बातों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है दोस्तों ये वीडियो बहुत इंट्रेसिंग है इस दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहरी बात यहां पर यह आती है दोस्तों ना करें क्रोध तीगे गुस्सा जो होता है उसे इंसान का दुस्मन समझायाता है और अकसर ऐसा होता है कि की बारे में कोई बात करते हैं या पैसो से रिलेटिट कोई हम नचलिए लेते हैं और वहाँ पे अगर हम क्रोध से काम आते हैं तो हमें अपने पैसो की छटी मतलब स्विकार करने ही पड़ती है और दोस्तों अमीर लोग जो होते हैं उन्हें आचारे-चारत के ने ये हमारे पास ही रहेगा लेकिन क्रोध हमेशा काम को उल्टा कर देता है इसने सबसे जरूरी चीज़ है कि अपने क्रोध में नियंत्रण रखना चाहिए दूसरी चीज़ आती है दोस्तों घमन जिन लोगों के पास अगर धन संपत्ति आ जाती है और अगर उनके अंदर अहंकार विक्सित हो जाता है तो ऐसे जगह पे लक्ष्मी कभी भी विराजमान नहीं होती है और लक्ष्मी वहां रहना भी पसंद नहीं करती है जहां एहंकार रहता है तो दोस्तों कहना यह है कि अगर आप सक्तिसाली है आपके पास बहुत धन वैब हो है तो आप अपने घमन को अ ऐसे ही अपना सर्वाइब कर रहे हैं, नौकरी करते हैं, अपना घर चलाते हैं, और मध्यमवर ये परिवार तो इसी में है, भगवान ने मैनुफेक्ट्र दे रखा है, मतलब कि कुछ लोगों को जो होलसेलर होता है, वो बना रखा है, कि आप अपने अंडर इतने लोगों को रखेंगे और उन्हें तनकवा देंगे, लेकिन यही अगर कोई गलत करने लगता है, या कोई मतलब इसका नजायच फाइदा उठाने लगता है, तो भगवान उसे बहुत जल्दी गरीब भी बना देता है, और आपने ही चीज़ देखा भी होगा कि कोई गरीब इंसान है, जो अचानक से अमीर बन गया है, तो वो क्या करता है कि उसका होल सेलर वाला जो काम है, उसको भगवान दूसरे को दे देता है, तो वो गरीब बन जाता है, और दूसरा कोई गरीब आदमी वहाँ पे अमीर बन के अचानक से आ जाता है सामने, ऐसा होता है, हमने बहुत सारी न्यूस में भी देखा है और अभी भी हो ही रहा है दुनिया में तो कहना यहाँ पर यह दोस्तों कि घमंड को अपने आप से दूर रखना चाहिए जिन लोगों के पास घमंड आया अहिंकार आया उनके पास से लक्षमी तुरंग चली जाती है और तीसरी बात है दोस्तों कड प्रशन नो हो जाती है उन्हें अच्छा नहीं लगता है दोस्तों कहना यहाँ पर यह है कि दैरे से तो काम करना है उसके सांथ हमें POLITELY बात करना है यह पैसा हो या ना हो POLITELY जो है वो बात करना विनमर हो के रहना यह बहुत जरूरी होता है जिंदगी में और अगर कड़वा बोलते हैं तो वहाँ पे हमारे पैसे टिक नहीं सकते हैं दोस्तो यह दुकान दारों के सांथ अगर आप बिजनसमन है तो वहां भी होता है या हम अगर किसी कंपनी के इंप्लॉई हैं हम किसी और्गनाइजेशन में काम करते हैं तो वहां भी ये सारी बाते लागू होती है तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने बात की कि तीन ऐसी चीज़े होती है जिन पर हमें ध्यान चाहिए दूसरी चीज है कि हमें घमन नहीं करना है और तीसरी बात यहां पर यह आती है क्रोध को अपने वस में रखना है अगर यह तीनों चीज पर हमारा कंट्रोल हो जाता है तो पक्का है कि हम भी धनवान बन सकते हैं तो कैसी लगी आज की वीडियो दोस्तों मुझे ज कर सकते हैं और दोस्तों फिर मिलती हूं आपसे ऐसे ही एक इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बरकरार रखिएगा थैंक्यू थैंक्स पूर वाचिंग